नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Gyandeep Hindi channel पर। तो swyam sahayata samuh के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी आज की इस वीडियो में लेकर आए हुए हैं, जहां सरकार ने बड़ा ऐलान करते हुए जल सखी के लिए नियुक्तियां शुरू कर दी हैं, जिसमें वेतनमान छः हज़ार रुपये प्रति महीना दिया जाएगा और आवेदन शुरू होने जा रहे हैं। इसके लिए सरकार की तरफ से नई गाइडलाइंस जारी हो चुकी है। तो संपूर्ण जानकारी आज की इस वीडियो में हम आप सभी के साथ शेयर करने जा रहे हैं। तो बात करें इसमें सरकार की तरफ से छः हज़ार रुपये प्रति महीना दिया जा रहा है। वहीं सरकार अब महिलाओं को रोज़गार देने के लिए हर घर नल जल और उसमें जल की व्यवस्था सरकार कराने जा रही है। केंद्र सरकार की एक अनोखी पहल कही जा सकती है। तो इसमें आज हम संपूर्ण जानकारी आप सभी को देंगे। तो बात करें उत्तर प्रदेश सरकार ने राज्य में जल सखी की शुरुआत कर दी गई है, जिसके तहत राज्य के सभी जिलों के ग्राम पंचायत में महिला जल सखी की नियुक्ति की जाएगी। इस कार्य के लिए प्रत्येक सखी को एक निश्चित वेतन भी दिया जाएगा। केंद्र सरकार की इस योजना को हर घर जल योजना के नाम से चलाई जा रही है, जिसका उद्देश्य गांव में प्रत्येक व्यक्ति के नल से जल की व्यवस्था करवा करवाना एक महत्वपूर्ण उद्देश्य है। सरकार की इस योजना के तहत प्रत्येक परिवार को इस योजना के तहत कनेक्शन लेना होगा। इसमें महिलाओं को रोजगार मिलने में सहायता प्रदान की जाएगी। तो सभी के लिए काफ़ी खुशखबरी है। तो बात करें उत्तर प्रदेश सरकार की इस योजना के तहत करीब बीस हज़ार पदों के लिए आवेदन किए जाएंगे, जिसमें जल सखी की नियुक्ति की जाएगी। वहीं बात करें इस योजना के तहत प्रत्येक जल सखी को प्रति महीने छः हज़ार रुपये वेतन दिया जाएगा और एक मुश्त राशि प्रदान की जाएगी। वहीं बात करें जल सखी योजना के तहत महिलाओं को अपनी ग्राम पंचायत में ही पानी के बिलों का वितरण करने व जल के बिल का वसूली करने का यहाँ पर काम सौंपा जाएगा। वहीं बात करें महिला सखी की नियुक्ति उसी के ग्राम पंचायत में की जाएगी, जिस ग्राम पंचायत में जो महिलाएं हैं वह रहती हैं, उसी ग्राम पंचायत में उस महिला की नियुक्ति की जाएगी। तो वहीं बात करें इसमें जल सखी के लिए आवेदन करने के लिए आपको आपके पास निम्न प्राप्तता होनी बहुत ज़रूरी है। सबसे पहले बात करें जल सखी योजना के आवेदन के लिए महिला उत्तर प्रदेश की मूल निवासी होनी बहुत ज़रूरी है। वहीं बात करें महिला आवेदक सिर्फ उसी ग्राम पंचायत के लिए आवेदन करें जिसमें वह निवास करती हो। वहीं बात करें इस योजना में सिर्फ महिला उम्मीदवार को ही भर्ती किया जाएगा। वहीं आवेदन करने वाली महिला विवाहित होनी बहुत ज़रूरी है। वहीं बात करें इसके अलावा वह सरकार की अन्य किसी योजना का लाभ प्राप्त न करती हो तो उन सभी महिलाओं को इस योजना का लाभ तभी दिया जा सकता है जब यह महिलाएं इस मूल निवासी हो और वह मूल अर्हताओं को रखती हो। तो सभी के लिए इसमें बता दें कि इसमें आवेदन करने के लिए जो पहला है पहचान पत्र, आधार कार्ड होना बहुत ज़रूरी है। वहीं बात करें सबसे दूसरे नंबर पर बैंक खाता संख्या होना बहुत ज़रूरी है, पैन कार्ड भी होना बहुत ज़रूरी है, मोबाइल नंबर ओटीपी के लिए बहुत ज़रूरी है, आय प्रमाण पत्र, निवास प्रमाण पत्र, जाति प्रमाण पत्र, दसवीं या बारहवीं की मार्कशीट होनी बहुत ज़रूरी है, पासपोर्ट साइज फ़ोटो होनी बहुत ज़रूरी है। तो इस प्रकार से दस प्रकार के आप सभी के लिए महत्वपूर्ण चीज़ें होनी बहुत ज़रूरी है। तो सरकार की तरफ से केंद्र और राज्य सरकार द्वारा यह महत्वपूर्ण योजना चलाई जा रही है, जिसमें आप भी आवेदन करके छः हज़ार रुपये प्रति माह वेतन प्राप्त कर सकते हैं। तो योगी सरकार की तरफ से महिलाओं को एक और नई योजना के तहत योजना के तहत अब नए कार्य सौंपने जा रही है। तो सरकार की तरफ से बहुत बड़ा ऐलान हो चुका है। तो आप भी इसमें आवेदन करना चाहते हैं तो आवेदन जरूर कर सकते हैं। तो किसी भी प्रकार की हेल्पलाइन के लिए आप हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कर सकते हैं। तो मिलते हैं आप सभी को इसी तरह की नई लेटेस्ट अपडेट और नई योजनाओं से जुड़ी जानकारी के साथ। तब तक मुझे दीजिए इजाज़त। Thank you, bye bye and take care.